नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से जियो और Airtel की बहुत बड़ी लड़ाई देखने के लिए मिलती है और स्पेशली वो लड़ाई ख़त्म नहीं हो पा रही है फिक्स वायरलेस ब्रॉडबैंड सर्विस को लेके कि वो किस तरीके से आपको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी सर्विस प्रोवाइड करवाई जा सके, लेकिन एम जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसे किस तरीके से कमाए जाए। क्योंकि यहाँ पे Airtel और जियो बिल्कुल आमने सामने आ चुके हैं कि जो हम सर्विस प्रोवाइड करवाएंगे मतलब फिक्स वायरलेस ब्रॉडबैंड सर्विस वो 5G पे करवाएंगे। लेकिन एक सबसे बड़ा जो गेम चेंजर है वो है Satellite Broadband, क्योंकि जो मैक्सिमम लोग कनेक्शन लेते हैं वो हंड्रेड एमबीपीएस का लेते हैं या थर्टी एमबीपीएस का कनेक्शन लेते हैं। और सबसे अच्छी बात यह सैटेलाइट इतना एबल है कि वो इस तरीके की कनेक्शन एबिलिटी वो बाया मतलब वायरलेस ब्रॉडबैंड सर्विस आपके घर में प्रोवाइड करवा सकता है। क्योंकि बात करी जाए तो फिक्स वायरलेस सर्विस जो भी आप ब्रॉडबैंड सर्विस यूज़ करते हैं उसके भी आपको आउटडोर यूनिट देखने के लिए मिलती है, लाइक this कि 5G टावर से कनेक्टिविटी के लिए यही थोड़ा सा मुंह ऊपर करके सैटेलाइट से भी कनेक्ट हो सकती है। अब सबसे बड़ी दुविधा ये है कि किस तरीके से इस पर एक सहमति बैठे और Airtel और जियो दोनों मान जाए, क्योंकि यहाँ पे जियो हमेशा अगेंस्ट रहता है कि satellite broadband connectivity direct to customer नहीं देना चाहिए, और वो देते हैं तो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन को रिफंड कर देना चाहिए वो अमाउंट जो कि हमने 5G spectrum में इन्वेस्ट किया है। लेकिन क्या सच में Airtel एक्चुअली जो वेट कर रहा है वो Satellite Broadband का कर रहा है? क्योंकि यहाँ पे एक दुविधा देखने के लिए मिलती है, Airtel कोई भी मतलब अपने Airtel एक्सेस्ट्रीम एयर फाइबर को लेके कुछ भी ज़्यादा नई सिटी लॉन्च नहीं कर रहा, वो वेट यही कर रहा है एक्चुअली कि जैसी ही Satellite Broadband सर्विस लॉन्च होती है तो वो अपने Airtel एक्सेस्ट्रीम एयर फाइबर को चेंज करके वो सैटेलाइट एयर फाइबर कनेक्टिविटी आपको प्रोवाइड करवाने लगेगा। लेकिन यहाँ पे जियो पूरी तरीके से अगेंस्ट दिखाई देता है Satellite Broadband सर्विस को लेके। लेकिन बात करी जाए तो किस तरीके से एक अच्छी सहमति बन पाए कि आपको मतलब मैक्सिमम यूजर्स को एटलीस्ट ब्रॉडबैंड सर्विस किसी भी कंडीशन पे मिल सके, जहां फाइबर नहीं है, जहां टावर नहीं है, जहां कनेक्टिविटी आती ही नहीं है, वो एटलीस्ट सैटेलाइट कनेक्टिविटी के द्वारा अपनी इंटरनेट मतलब जो रिक्वायरमेंट है उसे कम से कम पूरा कर सके। लेकिन यहाँ पे बात करी जाए तो Bharti Airtel की Eutelsat OneWeb देखने के लिए मिलती है, जिसने कि रिलायंस की ये जो डिमांड है पूरी तरीके से खारिज कर दी है। मतलब हम कह सकते हैं कि Airtel Airtel को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप चीखते रहो चिल्लाते रहो, हम जैसी ही गवर्नमेंट हमें अलाउंस करेगी। क्योंकि सबसे अच्छी बात यह है कि ऑलरेडी वन वेब के पास इस टाइम नब्बे दिन का ट्रायल का अलॉटमेंट लेटर है, मतलब वो नब्बे दिन तक ट्रायल तौर पे अपनी satellite to broadband service use कर सकते हैं, वो कॉमर्शियल तौर पे यूज़ कर सकते हैं, मतलब अभी ट्रायल पीरियड है तो वो किसी पे भी कर सकते हैं। का और कू बैंड उन्हें स्पेक्ट्रम यूज़ करने के लिए दिया गया है। अब Bharti Airtel क्योंकि Eutelsat OneWeb का ये कहना है कि हम direct to customer service provide नहीं करवाएंगे, हम किसी टेलीकॉम कंपनी को सर्विस प्रोवाइड करवाएंगे वो आगे कस्टमर को डिलीवर कर सकता है, क्योंकि कोई भी कंपनी अपने पास रख के लाखों करोड़ों रुपए तो नहीं देगी किसी भी मतलब Satellite Broadband सर्विस को। तो अब तब टेलीकॉम सर्विस को किसी भी को मिलती है, जैसे कि एग्जांपल के तौर पर हम Bharti Airtel की बात करें तो Bharti Airtel उसके द्वारा मतलब अपनी एयर फाइबर कनेक्टिविटी लेके आ सकती है। लेकिन यहाँ पे एक सबसे बड़ा मुद्दा ये बनता है, तब उसके पास 5G spectrum ही नहीं होंगे, क्योंकि इंटरनेट ही तो एक्सेस करना है, वो 5G पे मिले या सैटेलाइट पे मिले, आपको एटलीस्ट इंटरनेट तो यूज़ करने के लिए मिलेगा। मेनली जो बेसिक फैसिलिटी है वो आपको यूज़ करने के लिए मिलेगी, तो बाकी तो आप कहीं ना कहीं से खरीद के काम चला ही लेंगे। अब सबसे बड़ी दुविधा ये है कि जियो जो डिमांड करता है वो यही करता है, जो सैटेलाइट स्पेक्ट्रम अलॉटमेंट किए जा रहे हैं वो विदाउट ऑप्शनिंग ना करे जाएं और विदाउट ऑप्शनिंग वो किसी भी तरीके की commercial fix wireless access service मतलब वायरलेस ब्रॉडबैंड सर्विस प्रोवाइड ना करवाए। यूटीसेल जो है वो कहीं ना कहीं फेवर करता है कि हाँ 5G base fix wireless broadband service अलग है और satellite base fix wireless service अलग है, क्योंकि यहाँ पे एक विशेषता ये देखने के लिए मिलती है सर्विस में, क्योंकि दोनों के डिफरेंट बिजनेस मॉडल देखने के लिए मिलते हैं। जैसे कि 5G पे बात करी जाए तो वो वन Gbps तक की आपको स्पीड ऑफर कर सकते हैं प्लान के अंदर, फाइबर पे वो आपको स्टेबल स्पीड दे सकते हैं वन Gbps की, लेकिन Satellite Broadband पे ये डिफरेंट देखने के लिए मिलेगा। लेकिन जब तक इसकी एक कहें तो स्पेसिफिक डिटेल नहीं आ जाती है कि सैटेलाइट कितनी फिक्स बॉल मतलब कहें तो वायरलेस ब्रॉडबैंड सर्विस आपके घर तक प्रोवाइड करवाएगा, तो वो सबसे बड़ा इशू बनता है अभी। लेकिन 5G पे हम कह सकते हैं कि हाँ एटलीस्ट आपको वन Gbps की स्पीड देखने के लिए मिल जाती है, क्योंकि Airtel ने खुद 4.7 Gbps की स्पीड पे टेस्ट किया था अपना Airtel Xstream air fibre stand alone network पे। यहाँ पे अब सबसे बड़ी दुविधा ये बनती है कि जियो साफ तौर पे गवर्नमेंट को पुश करता रहता है कि गवर्नमेंट इस, इस तरीके से अलाउंस ना दे, स्पेक्ट्रम की ऑप्शनिंग करे for fix wireless broadband service के लिए। लेकिन एक दुविधा ये बनती है, तब हम ग्लोबल लेवल पे देखते हैं तो जियो वहाँ पे बिल्कुल भी टक्कर लेता हुआ दिखाई नहीं देता। तब सेंट्रल गवर्नमेंट की बात आती है तो वो कहीं ना कहीं ग्लोबल पैरामीटर्स को देख के कोई भी डिसीजन लेती है। जैसे कि सैटकॉम सर्विस की बात करें, already fix wireless broadband access जो आपको देखने के लिए मिलता है वो कनाडा हो गया, यूरोप में हो गया, दक्षिण अफ्रीका में हो गया, इन कंट्रियों में ऑलरेडी वर्किंग कंडीशन में मतलब सैटेलाइट टू ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी वो घर में यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इंडिया में अब सबसे बड़ा बवाल यही है कि इस तरीके से कनेक्टिविटी आती है जहां अभी कोई टावर नहीं है, जियो और Airtel कहीं ना कहीं एक्सपेंड कर रहा है अपनी 5G सर्विस, तो वहाँ पे एक बहुत बड़ा ड्रॉपनेस देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी पे ये फ़ायदा होता है किसी भी टेलीकॉम कंपनी को कि वो वायरलेस ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी आपको प्रोवाइड करवा रही है। नॉर्मल मोबाइल चार्ज के मुकाबले मतलब तीन गुना पैसे देने पड़ते हैं, ऊपर से फिक्स वायरलेस एरिया पे कनेक्टिविटी मिलती है, क्योंकि आपको ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी बाया राउटर मिलती है। राउटर की एक फिक्स रेंज होती है कि आप 10 मीटर 15 मीटर तक ही एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी मोबाइल की कंपैरिजन में देखेंगे तो वो थोड़ी सी ज़्यादा महंगी देखने के लिए मिलती है और वो भी फिक्स पोजीशन पे देखने के लिए मिलती है। अब देखते हैं कि Airtel तो मतलब बिल्कुल कि मना कर रहा है कि भाई साहब ये जियो वाले तो ऐसे चिल्लाते रहते हैं, चिल्लाने रहने दो, हमारी कम से कम जो सर्विस है वो एंजॉय करें और ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर तक डिलीवर करने की कोशिश करें। अब सबसे बड़ी जो मद्धार अटक गई है वो अटक गई है डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन पे कि वो किस तरीके से निर्णय लेता है, क्योंकि अभी कोई भी डिसीजन क्लियर नहीं करा है डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन की तरफ से, क्योंकि जियो ने डिमांड रखी है तो उनकी भी सुनी जाएगी, क्योंकि यहाँ पे मुकेश अंबानी का नाम आता है Reliance Jio. अब देखते हैं कि डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन क्या करता है, क्या वो Satellite Broadband कनेक्टिविटी पे एक स्पीड लिमिट लगा देगा कि आप 10, 20 या 30 एमबीपीएस तक की स्पीड ऑफर करेंगे सिर्फ सैटेलाइट पे, और 5G पे आप 1 जीपीएस की स्पीड ऑफर कर सकते हैं। अब देखते हैं, ये तो मेरी गणना है खुद की, लेकिन किस तरीके से डिसीजन लिए जाते हैं, क्योंकि किसी को भी लॉस ना हो और सबसे ज़्यादा बुनियादी सवाल जो है आप सबको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो। ये वीडियो आपको अच्छी लगे Regular अपडेट के लिए, क्योंकि बहुत न्यूज़ आने वाली है, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।